Hey friends, welcome to exam Aasaan Hai। मेरा नाम है सौरभ और software engineering के इस वीडियो में आज हम देखेंगे Iterative Model. तो SDLC का वाटरफॉल मॉडल मैंने डिस्क्राइब कर दिया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से पहले वो वीडियो देख लीजिए। तो क्या होता है Iterative Model? देखिए, Iterative Model waterfall model में जो भी ड्रॉबैक्स था उसको काफ़ी हद तक रिड्यूस कर देता है, काफ़ी हद तक कम कर देता है। ठीक है, तो चलिए पहले थोड़ा जान लेते हैं, इसको अच्छी तरीके से पढ़ेंगे और हम जानेंगे इसका क्या एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, कहाँ कहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ये सभी चीज़ें हम एक एक करके जानेंगे। तो थोड़ा पढ़ लेते हैं Iterative Model के बारे में। In iterative model the organization start with some of the software specification and develop the first version of the software. After the first version, if there is need to change in the software, then a new version of the software is created with a new new iteration. देखिए क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन में जब एक प्रोजेक्ट आता है क्या किया जाता है, उसको छोटा एक डेवलप वर्जन क्रिएट किया जाता है, छो-, छोट कुछ स्पेसिफिकेशन लेके एक डेवलप्ड वर्जन क्रिएट किया जाता है और उसको रिव्यू किया जाता है। फिर इसको अगर ज़रूरत पड़े फिर उसको डिज़ाइन करके फिर इम्प्लीमेंट करके टेस्ट किया जाता है। फिर अगर ज़रूरत पड़े रिव्यू किया जाता है और उसको फिर से इम्प्लीमेंट ऐसे ही किया जाता है। तो बार-बार क्या होगा, हर बार डेव-, नया डिज़ाइन होगा और इम्प्लीमेंट होगा, डिज़ाइन होगा, इम्प्लीमेंट होगा, टेस्ट किया जाएगा कि ये सही है कि नहीं। तो ऐसे करके एक फाइनल software बनेगा। It will repeat until the development of the until development of the software. जब तक कि एक पूरा software नहीं बन जाता, कस्टमर के requirements को फुलफिल जब तक नहीं करता, तब तक ये प्रोसेस चलता रहेगा और फाइनली हमको वो software मिले। तो SDLC का जो प्रोसेस है उसका कुछ हिस्सा लूप में घूमता रहेगा। आपको जब डायग्राम्स में दिखाऊंगा तब आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो इसको लूप में iteration, हर फेज लूप में घूमता रहेगा, तो उस हर फेज को हम एक एक iteration कहेंगे। तो इसको डायग्राम्स में हम समझेंगे अच्छी तरीके से। पहले एक, अ, एक छोटा सा तस्वीर से हम इसको समझ लेते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो इसको लेकर Iterative Model को लेकर क्लियर हो जाए। देखिए यहाँ पे फर्स्ट इटरेटिव, इटरेटिव में क्या हो रहा है, फर्स्ट iteration में क्या हो रहा है, ये इस एक तस्वीर का कुछ स्केच बनाया जा रहा है, ठीक है, पूरा बनाया गया लेकिन सिर्फ स्केच। तो उसके बाद इसको रिव्यू किया गया, रिव्यू करने के बाद उसको उस, समझा गया कि इसका कलर डालना पड़ेगा, कुछ ऐसा करना पड़ेगा, ये चेंजेस करना पड़ेगा, इसका आँख में, आँख को ऐसा सजाना पड़ेगा, इस, तो ये सब चेंजेस करने के बाद इसको इम्प्लीमेंट किया गया सेकेंड iteration में। ये पहला iteration था, अब सेकेंड iteration में इसको और भी कुछ कलर वलर दिया गया, इसमें चेंजेस किया गया। उसके बाद इसको फिर रिव्यू किया गया, टेस्ट किया गया कि ये ठीक है कि नहीं है। टेस्ट करने के बाद समझा गया कि अच्छा इसमें और भी चेंजेस करना पड़ेगा, तो इस तरह से इस तरह से हम करेंगे। उसके बाद फाइनल ये आउटपुट हमको देखने को मिला।
और भी अगर समझा जाता कि इसमें requirements में और भी चीज़ें हम डाल सकते हैं तो एक और iteration होता है। इस तरह लूप में ये घूमता रहता है जब तक कि पूरा तस्वीर ना बन जाए। उसी तरह से iterative model में भी ऐसा होता है, जब तक कि software पूरा बन बन नहीं जाता तो designing, testing, coding, designing, coding, testing ये रिपीट होता रहता है। तो एक डायग्राम से इसको समझ लेते हैं। अभी डायग्राम देख के चौंकने वाली बात नहीं है, इसको हम अलग अलग से समझेंगे। तो देखिए मैं इसको स्टेप बाय स्टेप आपको समझाता हूँ। तो software आया, iteration वन में क्या होगा? पहले होगा क्या, रिक्वायरमेंट एनालिसिस होगा, जैसे कि आपको पता है, देखा जाएगा कि software को क्या क्या चाहिए नहीं चाहिए। फिर होगा डिफाइन requirements, उन requirements को ऑन पेपर लिखा जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों फेज मतलब हम अब हम software को करने वाले हैं। software रिक्वायरमेंट एनालिसिस हो गया, requirements को डिफाइन हो गया, अब हम क्या करेंगे, software को बनाएंगे। क्लाइंट के साथ जो इंटरेक्शन होगा, जो कुछ भी होगा, या फिर मार्केट विजिट होगा, सब इन दोनों फेजेस में हो जाएगा, रिक्वायरमेंट एनालिसिस और उसको डिफाइनिंग requirements, तो सभी इन दो फेजेस में हो जाएगा। उसके बाद हम क्या कहाँ पे आएंगे, उसके बाद हम डिज़ाइनिंग करेंगे, डिज़ाइन के बाद इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, इम्प्लीमेंटेशन यानी कि कोडिंग पार्ट, उसके बाद उसको टेस्टिंग करेंगे जो भी हमने बनाया, और उसके बाद सीधा रिव्यू करेंगे कि देखेंगे जो software बना वो कैसा बना, ठीक है। तो इतना हो जाने के बाद, रिव्यू हो जाने के बाद कुछ चेंजेस अगर ज़रूरत पड़े तो चेंजेस करने के लिए हम फिर से क्या करेंगे, फिर से आ जाएगा डिज़ाइनिंग फेज में, फिर इम्प्लीमेंटेशन, फिर टेस्टिंग, फिर फिर से रिव्यू करेंगे। और फिर रिव्यू करने के बाद अगर कुछ चेंजेस आया तो ये iteration टू हो गया। तो रिव्यू करने के बाद अगर कुछ चेंज हमने हमने देखा कि हमारा software अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, हमें और इम्प्रोवाइजेशन की ज़रूरत है, तो हम फिर क्या करेंगे, फिर जैसे डिज़ाइन इंप्लीमेंट करेंगे, टेस्टिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे, और ये चलता रहेगा कब तक, जब तक हमको पूरा software नहीं मिल जाता। और इसको हम मान लेते हैं यही हमारा लास्ट iteration है, जो हम बोल रहे हैं कि iteration इन, आप यहाँ पे देख सकते हो iteration इन, तो हमने मान लिया ये हमारा लास्ट है। तो अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने रिव्यू करके देखा कि हमारा जो software है वो कंप्लीट हो गया है, तो अब हम क्या करेंगे, उसको डिप्लॉय करेंगे और मेंटेनेंस फेज में आ जाएगा वो। सिंपल। तो बहुत ही सिंपल मैंने यहाँ पे बात बता दिया। देखिए यहाँ पे designing, implement, testing and review यही बार बार रिपीट हो रहा है। Requirements analysis, requirement specification repeat नहीं होगा। बहुत सारे जगह पे आपको आ, ये कंफ्यूजन मिलेगा, लेकिन रिक्वायरमेंट एनालिसिस, डिफाइनिंग requirements ये रिपीट नहीं होगा। जो मेन, यहाँ पे और एक बात क्लियर कर देता हूँ, जो मेन मेन requirements होगा वो पहले से ही डिफाइन किया जाएगा। मेन मेन जो requirements वो पहले से ही डिफाइन किया जाएगा। हाँ, रिव्यू फेज में हो सकता है छोटा मोटा requirements चेंज हो सकता है, छोटा मोटा चेंजेस, लेकिन जो मेन लार्ज requirements है वो पहले से डिफाइन किया जाएगा। देखिए फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। क्लाइंट ने आपको पहले बोला था कि आपको टू व्हीलर बनाना है, तो आपने टू व्हीलर बनाया, उसको ऐसे Iterative Model में दिखाया आपको बना के, और बाद में क्लाइंट बोल रहा है कि आ, मुझे लगता है ये अगर फोर व्हीलर हो तो बहुत अच्छा हो, तो ये नहीं हो सकता। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, requirements पूरा चेंज हो जा रहा है, तो ऐसा होगा तो आप नहीं कर सकते। बड़ा जो लार्ज स्केल requirements है तो वो फिक्स रहना चाहिए। इसीलिए पहले एक बार क्लाइंट के हाथ से प्रोजेक्ट आ गया तो अब आप क्लाइंट के साथ दोबारा छोटा मोटा चेंजेस आप कर सकते हो, लेकिन प्रोजेक्ट को पूरा चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, चलिए तो अब हम बात करते हैं कि when to use iterative model, कब हम iterative iterative model को यूज़ करेंगे, किस समय पे, किस टाइप का प्रोजेक्ट होगा जब हम Iterative Model से उस प्रोजेक्ट को डेवलप करेंगे। तो उसमें पहला पॉइंट आता है कि requirements of the complete system are clearly defined and understood. कि देखिए requirements पहले से क्लियर होना चाहिए, जैसा हो रहा था वाटरफॉल मॉडल में, यहाँ पे भी, क्योंकि मैंने अभी यहाँ पे आपको बताया कि requirements analysis, requirements define defining requirements, ये क्लाइंट के साथ पहले ही हो जाएगा, बाद में नहीं। हाँ, रिव्यू फेज में आप थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हो, लेकिन लार्ज जो requirements है, लार्ज स्केल ऑफ requirements, वो आपको पहले से ही यहाँ पे डिफाइन कर लेना है। ठीक है, सो requirements पहले से क्लियर होना होना चाहिए, थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है। नेक्स्ट है when the project is big, तो ये बड़ा प्रोजेक्ट के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे दो तीन साल का प्रोजेक्ट और भी ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट, मतलब बड़ा प्रोजेक्ट टाइम कंज्यूमिंग, कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, टाइम बहुत ज़्यादा लेगा और इसमें मैन पावर भी बहुत लगेगा, तो इस समय में हम इटरेटिव प्रोजेक्ट का यूज़ करेंगे, क्योंकि इस प्रोजेक्ट इस मॉडल को मैनेज करने के लिए भी बहुत सारा लोगों की ज़रूरत है। तो इसलिए हम जब लार्ज, देखिए वाटरफॉल मॉडल हम कब यूज़ करते हैं, स्मॉल प्रोजेक्ट्स के लिए, तो Iterative Model हम यूज़ कर सकते हैं बिग प्रोजेक्ट के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है major requirements must be defined, however some details can be evolve with time. देखिए जो फर्स्ट पॉइंट में आपको बताया था वही चीज़ है, इसमें रिपीट किया जा रहा है कि requirements पहले से defined होना चाहिए। हाँ, छोटा मोटा requirements बाद में चेंजेस हो सकता है, लेकिन बड़ा requirements, लार्ज requirements, मतलब ज़्यादा चेंजेस हम यहाँ पे नहीं कर सकते।
तो चलिए अब बात करते हैं कुछ एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। तो एडवांटेजेस ऑफ iterative model देखिए, generates working software quickly and early during the software life cycle. तो ये प्रोजेक्ट, ये iterative model को हम यूज़ करके क्या कर सकते हैं, SDLC life cycle जो हमारा मॉडल है, बहुत पहले ही हमको क्विकली एंड फास्टली हमको हमारा software, वर्किंग software मिल जाता है। तो हम उसको टेस्ट कर सकते हैं, उसको रिव्यू कर सकते हैं और उसको इंक्रीमेंट करके उसको इम्प्लीमेंट दोबारा कर सकते हैं। तो ये एक सुविधा है इसका। नेक्स्ट है easier to test and debug during, during a small iteration. तो हर एक iteration में हम इसको इजीली मैनेज कर सकते हैं, इस, इसको software को इजीली टेस्ट कर सकते हैं और फाइंड कर सकते हैं डिबग, यानी कि कोई एरर तो नहीं है, तो डिबगिंग भी हम कर सकते हैं जल्दी भी, क्योंकि हमें वर्किंग software बहुत पहले ही मिल जा रहा है। नेक्स्ट है easier to manage risk because risky pieces are identify and handle during its, its iteration. देखिए फर्स्ट iteration हुआ, आपको लगा कि यहाँ पे ये रिस्क हो सकता है, तो हम इस रिस्क को सॉल्व करेंगे और नेक्स्ट फेज में जाएंगे। फिर नेक्स्ट फेज में आपको, नेक्स्ट iteration में आपको दिखा कि हमको ये रिस्क मिल सकता है इस, इस iteration में, नेक्स्ट iteration में हमको ये रिस्क मिल सकता है, तो आप क्या करेंगे, नेक्स्ट iteration में जाने से पहले उस रिस्क को सॉल्व कर लोगे। तो वाटरफॉल मॉडल जो था वो रिस्क सॉल्व नहीं कर सकता था, लेकिन इस मॉडल में आप रिस्क को सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट है each iteration can be easily managed. तो ईच iteration जो हर एक iteration हो होगा तो उसको बहुत अच्छी तरीके से मैनेज किया जा सकता है। और क्योंकि यहाँ पे मैंने पहले ही कहा कि यहाँ पे मैन पावर भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि ये बड़ा प्रोजेक्ट है और बड़े प्रोजेक्ट में बहुत सारा प्रोग्रामर्स, कोडिंग, कोडर्स, डिज़ाइनर्स का इन्वॉल्वमेंट होगा। तो iteration, each iteration can be easily managed. Next बात करते हैं डिसएडवांटेजेस ऑफ iteration model. पहला, it is not suitable for smaller projects. भाई स्मॉलर projects के लिए ये मॉडल नहीं है। किसने कहा iterative model लेने के, तो waterfall model, go go with waterfall model. Iterative, iterative model के मॉडल को यूज़ करना ही नहीं है स्मॉल प्रोजेक्ट से, तो ये बड़े प्रोजेक्ट के लिए है। नेक्स्ट है it is not suitable for changing requirements. जो बात कर रहा था मैं कि कस्टमर से जो भी requirements मिला, requirements गैदर किया, एक बार टेक्नोलॉजी फिक्स्ड हो गया तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते। जैसे आपने requirements एनालिसिस में आपने लिख दिया कि ये प्रोजेक्ट सूटेबल फॉर जावा, कोई भी वर्जन हो, तो आपको आ, पता चला कि ये प्रोजेक्ट जावा में, मतलब दो iteration होने के बाद आपको पता चला कि ये प्रोजेक्ट तो पाइथन में सही था, तो आप ऐसे पाइथन में शिफ्ट नहीं कर सकते, तो पूरा प्रोजेक्ट चेंज हो जाता है। तो it is not suitable for changing requirements. मैंने एक छोटा एग्जांपल लिया, और भी चीज़ें हैं।
नेक्स्ट है more management attention is required. देखिए इस प्रोजेक्ट में iteration बड़ा प्रोजेक्ट है, इसलिए इसमें management Attention ज़रूरी है। हाँ, इजीली मैनेज किया जा सकता है, लेकिन मैनेजमेंट का बहुत बड़ा हाथ होगा इस प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। तो यही था दोस्तों Iterative Model, मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है। फिर भी कोई डाउट्स है तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है। तो और वीडियो को ज़रूर शेयर करते रहना अपने दोस्तों के साथ, जो अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देंगे। तो thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी क्लिक कर देना, ताकि मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।